कल हुआ इस सीजन का सबसे एक तरफा मैच, जहां बेंगलुरु को Mumbai ने कहा अगले साल कप नम दे। नमस्कार, Crico देख रहे हैं आप, मैं हूं raunak और कल Mumbai की धमाकेदार जीत पर हमने अपने nopo चैनल पर जो वीडियो काटा है उसको मिस मत करना। और यहां पर हम बात करेंगे कैसे मच गया पॉइंट्स टेबल में Mumbai की जीत से उथल पुथल। Mumbai ने इस सीजन लगातार तीसरी बार 200 रनों का पीछा करके जीत दर्ज की है और बेंगलुरु को हराकर पॉइंट्स टेबल पर आठ नंबर से सीधा तीसरे नंबर पर जा बैठी है। और इस हार ने बेंगलुरु की क्या दुर्दशा की है वो भी आपको बताते हैं, मगर उससे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या आपके टूथपेस्ट में नमक, एक मिनट, है या नहीं उससे मेरे को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन क्या आपके फोन में KiWE ऐप है? नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जल्दी से इस ऐप को डाउनलोड करो। एक ऐसा ऐप जो नॉलेज के साथ साथ पैसा भी देता है आपको। हर रात मैच के बाद साढ़े ग्यारह बजे KiWE ऐप पर मैं लाइव आता हूं, सिंपल से सवाल आपसे पूछता हूं, दस सेकंड के अंदर हजारों रुपए जीतने का आपके पास मौका होता है। फ्री की एंट्री है, कोई पैसा नहीं लगेगा ये क्विज खेलने के लिए। पूरे परिवार के साथ आइए, KiWE ऐप डाउनलोड करिए, कुछ ही सेकंड्स में हजारों रुपए लेकर जाइए। लेकिन उससे पहले डिस्क्रिप्शन में जाइए, KiWE ऐप का लिंक दिया, इस ऐप को नहीं डाउनलोड किया है तो खैर बात करते हैं Mumbai की।
तो करो ना भाई।
Mumbai की जीत से बेंगलुरु का भारी नुकसान हो गया क्योंकि बेंगलुरु पॉइंट टेबल पर पांचवें नंबर से खिसक कर सातवें नंबर पर आ गई। और अब अगर इसी साल कप नमदे करना है तो बेंगलुरु को अब बाकी बचे मैच बोले तो चारों के चारों मैच अच्छे रन रेट के साथ जीतने होंगे। यानी हर साल की तरह एक बार फिर टाइम आ गया है बेंगलुरु के फैंस के लिए कैलकुलेटर निकालने का। इस समय पॉइंट्स टेबल पर अगर शास्त्री साहब की भाषा में कहें तो लखनऊ, राजस्थान और कोलकाता के
थोड़ा देर के लिए वहां पे।
क्या बोलूं मैं, आगे नहीं बोलूंगा, क्योंकि Mumbai ने कल जिस अंदाज में जीत दर्ज की है और तीसरे नंबर पर जगह बनाई, उनका नेट रन रेट माइनस फोर से माइनस टू हो गया और पॉइंट्स टेबल पे तो बारह नंबर हो गए उनके। ऐसे में दो और जीत Mumbai को प्लेऑफ का टिकट लगभग दिला देगी। और भूलेगा नहीं, ये ऑड ईयर है, Mumbai हर बार ऑड ईयर में ट्रॉफी जीतती है। ऐसा क्यों है, इसके लिए रोहित भाई के हाथों की लकीरें पड़नी होंगी। मगर आज चेन्नई और दिल्ली के बीच लकीर कौन पार करेगा? क्या आज दिल्ली चेन्नई को हराकर पॉइंट्स टेबल में उथल पुथल को और बढ़ाएगी या धोनी की लीडरशिप में चेन्नई की शिप प्लेऑफ के साथ रिलेशनशिप में आएगी? Mumbai के आक्रामक खेल से अब राजस्थान, कोलकाता, बेंगलुरु और पंजाब एक ही कश्ती में सवार हैं और ऐसा लग रहा है कि ऐसे में अगर आज बाय चांस दिल्ली ने चेन्नई को चौंका दिया तो वो भी प्लेऑफ की रेस में शामिल हो सकती है। हैदराबाद की टीम जो इस वक्त नौवें नंबर पर है, इस हफ्ते के अंत में अगला मैच खेलेगी और तब तक कम से कम एक टीम टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी होगी। और ये वाला मैच होगा कल कोलकाता और राजस्थान के बीच। दोनों ही टीमों के नाम ग्यारह मैचों में दस पॉइंट्स हैं। जो कल जो भी टीम हारेगी उसका पत्ता प्लेऑफ की दौड़ से कट जाएगा। तो क्या लगता है आपको, इस उथल पुथल से भरे पॉइंट्स टेबल में कोई और बदलाव होगा? कौन पहुंचेगा अंतिम चार में? क्या इसका पता हमें ग्रुप स्टेज के अंतिम मैच में चलेगा जब इक्कीस मई को गुजरात का बेंगलुरु से मैच होगा? ऐसे में अगर समीकरण बैठाएं तो साफ है कि Mumbai और बेंगलुरु में से एक ही टीम ऐसी होगी जो प्लेऑफ में एंट्री कर पाएगी, लेकिन वो कौन सी होगी ये बाकी टीमों के मैच पर भी डिपेंड करेगा। वैसे आप करिए मुझ पर डिपेंड, मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि आ गया है KiWE ऐप, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया इस ऐप का, बता रहा हूं आपको, इसको डाउनलोड कर लो क्योंकि हर आईपीएल मैच के बाद रात को साढ़े ग्यारह बजे हम इस ऐप पर आते हैं और कुछ ही सेकंड्स में आपको हजारों रुपए जितवाते हैं। देखिए ये हैं तिवारी जी, तो और ये भाई साहब तीसरी बार जीते हैं दस हजार रुपए, तीसरी बार। जब ये तीन बार जीत सकते हैं तो आप तो एक बार ट्राई करना बनता है, नहीं बनता है। डिस्क्रिप्शन में KiWE ऐप का लिंक दिया, जल्दी से उस पर क्लिक करके इस ऐप को डाउनलोड करो। Thank you for watching, जल्दी मिलते हैं, चैनल सब्सक्राइब करके जाना बोलते तो जय हिंद।